नमस्कार दोस्तों, Vijay Academy में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बात करेंगे जीएसटी के ऊपर, जीएसटी के पार्ट टू पर। इससे पहले भी एक क्लास आ चुकी है, तो आज हम जीएसटी पार्ट टू पर बात करेंगे। और अगर आपने उससे पहले अभी तक एमपी परीक्षा सफलता की ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो इसे आज ही करिएगा और हमारा एक कूपन कोड VIJJPEB50 apply करिएगा, जिससे आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इस ऐप में आपको मिलेंगे शिक्षक वर्ग एक, वर्ग दो, MPSI, MP constable, MP PSC की फुल लेंथ टेस्ट सीरीज, साथ ही साथ एमपी पीएससी के करंट अफेयर का पावर पैक मिल जाएगा। तो आप जो भी टेस्ट सीरीज बाय करें, हमारा एक कूपन कोड VIJJPEB50 apply करें, इससे आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर ये कूपन कोड कुछ ही दिनों के लिए अप्लाई होता है, तो अगर ये कूपन कोड अप्लाई नहीं हो तो आप हमें नया कूपन कोड प्राप्त करने के लिए हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमसे संपर्क जरूर करें। वो आपको लिंक में, लिंक के डिस्क्रिप्शन में जो दिया हुआ है वहाँ पर मिल जाएगा और ये ऐप की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं हम आज के हमारे टॉपिक पर। तो चलिए बात कर लेते हैं फटाफट से इस पर। तो देखिए जीएसटी पर हमने एक क्लास हो गई थी, उसमें मैंने काफ़ी चीज़ें आपको बता दी थी, फिर भी मैं आपको क्या है कुछ चीज़ें यहाँ पर बता देता हूँ। तो चलिए उस पर भी हम चर्चा कर लेंगे कि आपको क्या-क्या ध्यान रखना है। चलिए, तो ये इम्पोर्टेंट फैक्टर थे जो मैं पिछली पिछली क्लास में भी बता चुका हूँ, पर फिर भी मैं बता रहा हूँ ताकि कभी किसी बच्चे ने वहाँ पर वो क्लास देखी नहीं हो तो वो अभी जो है ये क्लास जो है देख ले और उसका काम हो जाए। पर उसमें कंसेप्ट जो है उसमें समझाए गए थे। तो सर्वप्रथम कहाँ पर जीएसटी लागू किया गया, तो जीएसटी जो लागू किया था वो उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस में लागू किया गया था। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरा आएगा भारत में जीएसटी कब अप्लाई हुआ था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जा रहे हैं तो ये आपके लिए भी इंपॉर्टेंट बनता है। तो वो कब किया गया था, तो एक जुलाई 2017 को लागू किया गया था, ये ध्यान रखिएगा। कब और एक जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है, तो एक जुलाई को जीएसटी दिवस भी मनाया जाता है, को लागू किया गया था। और कनाडा देश के मॉडल पर आधारित है। और किस देश के मॉडल पर आधारित है, तो ये कनाडा देश है, उस देश के मॉडल पर जो है ये आधारित है। चलिए जीएसटी का पूर्ण नाम क्या है, पूर्ण रूप क्या है, ये तो क्वेश्चन पूछना कम ही चांसेस है क्योंकि आप सभी को पता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स फिर भी इंपॉर्टेंट बनता है, वस्तु एवं सेवा कर कहा जाता है। और दूसरा है जीएसटी कब आया था, संशोधन बिल कौन सा था, तो एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन बिल 2014 में संसद में प्रस्तुत किया गया था। तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं, आप इनको नोट कर लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट है तो ये है कि फ्रांस में जो सबसे इंपॉर्टेंट बनता है तो वो बनता है फ्रांस में, वो कब हुआ था, तो उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। और उसके बाद पॉइंट नंबर टू है जो उसके बाद इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट है पर ये दो तो काफी इंपॉर्टेंट है। सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, आपने नोट कर लिए होंगे तो इन्हें नोट कर लीजिएगा।
चलिए पॉइंट स्लाइड टू पर बात कर लेते हैं और बाकी पॉइंटों पर बात कर लेते हैं। तो जीएसटी के पक्ष में कुल कितने वोट पड़े थे? तो वो पड़े थे तीन सौ छत्तीस वोट और विपक्ष में कुल वोट पड़े थे ग्यारह वोट। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये पूछना जरा मुमकिन नहीं है, ये पूछा जाएगा। लोकसभा द्वारा जीएसटी बिल कब पारित किया गया था? तीन अगस्त 2016 को तथा राज्यसभा द्वारा जीएसटी बिल 8 अगस्त 2016 को पास किया गया था। ये भी लेस इंपॉर्टेंट है, दोनों ही लेस इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा ये एक बार आप जरूर से याद कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, पर ऊपर वाला तो लेस इंपॉर्टेंट है। चलिए बात कर लेते हैं तीसरी स्लाइड पर। मैंने जीएसटी का कंसेप्ट समझा दिया, इसलिए मैं इस वीडियो में जीएसटी का कंसेप्ट नहीं समझा रहा हूँ। फिर भी एक मिनट में मैं आपको बता देता हूँ कि कोई बच्चा केवल इसी को देख रहा हो तो मैं उससे पहले कहूँगा कि इससे पहले वाला एक वीडियो जीएसटी पर बना हुआ है, वो जरूर से देखिए। तो देखिए जीएसटी क्या है? जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है। कौन सा प्रत्यक्ष कर है? अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स है ये। ये आपको नोट कर लेना है कि ये इनडायरेक्ट टैक्स है। ये एग्जाम में पूछा, केवल इतना भी पूछा जा सकता है कि जीएसटी कैसा कर है, तो एक अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। और इससे पहले क्या लगता था? तो देखिए ये गुड्स एंड सर्विस टैक्स क्यों बना इसका नाम, तो देखिए पहले जो गुड्स मतलब अगर जो माल बेचते थे उस पर हमको क्या पे करना पड़ता था, उस पर हमको वेट पे करना पड़ता था। और अब और सर्विस पर क्या पे करना पड़ता था, तो जो सर्विस हम लेते थे उस पर हमको जो है सर्विस टैक्स पे करना पड़ता था। क्या पे करना पड़ता था? सर्विस टैक्स पे करना पड़ता था। पर अब दोनों ही गुड्स पर भी आपको जीएसटी ही लगता है। आपने देखा होगा, आपको सामान खरीदा होगा तो, और अगर आप मॉल में पिक्चर देखने जाते हैं या कहीं भी जाते हैं, कंसर्ट में जाते हैं या ऐसी जगह कहीं भी जाते हैं, म्यूजियम में भी जहाँ पर अगर चार्जेस होते हैं और अगर वो एग्जाम्प्ट नहीं होता है तो फिर क्या लगता है, उस पर जीएसटी अब लगता है। तो दोनों ही चीज़ों पर, इसलिए इसका नाम क्या है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है। बाकी डिटेल्ड में मैंने उस वीडियो में बात की है। और देखिए जीएसटी बिल पर अपनी मंजूरी राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी कब दी थी, तो 8 सितंबर 2016 को दी थी। कम इंपॉर्टेंट है पर है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। ये जो पॉइंट है वो वेरी आईएमपी पॉइंट है, ठीक है, ये आप लगा लीजिए। कौन सा, 101 वा संविधान संशोधन के तहत भारत में जीएसटी लागू किया गया। अगर एग्जामिनर अंदर गया, मतलब उसने टफ क्वेश्चन पूछना चाहेगा तो वो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन से संविधान संशोधन में जीएसटी लागू किया गया, तो 101 संविधान संशोधन में जो है जीएसटी बिल लागू किया गया। और जीएसटी बिल कैसा बिल है, जीएसटी कैसा कर है, तो देखिए जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है। कैसा प्रत्यक्ष आप कर है, तो एक इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, जो मैंने आपको बता दिया। ये एक आईएमपी क्वेश्चन है और गत, गत व्यय पर आधारित है, मतलब कंजप्शन बेस्ड टैक्स है। कंजप्शन बेस्ड टैक्स का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए कंजप्शन बेस्ड टैक्स का मतलब क्या हुआ, मान लीजिए ये हमारा भारत है, ठीक है, ये हमारा भारत है। चलिए भारत को नहीं बनाते हैं क्योंकि प्रॉपर नहीं बन रहा मुझसे, चलिए कोई बात नहीं। तो ये हमारा भारत है, मान लीजिए ये क्या है, ये बिहार है, ठीक है, ये बिहार है और ये हमारा एमपी है, ठीक है, ये हमारा एमपी है, समझ लीजिएगा ऐसे ही। तो अब क्या हुआ, यहाँ पर एक सेलर की दुकान थी और उस दुकान वाले ने ऑनलाइन या ऑनलाइन क्या करा, ऑनलाइन सामान बेचा फ्लिपकार्ट के जरिए, या फ्लिपकार्ट पर वो रजिस्टर्ड था, ठीक है। तो इससे उसने सामान बेचा, तो आप गए फ्लिपकार्ट पे, आपने ये प्रोडक्ट बाय करा, तो क्या होता है, प्रोडक्ट इस व्यक्ति से डायरेक्ट आपके पास आ जाता है। तो देखिए प्रोडक्ट बिका कहाँ से था, प्रोडक्ट अमेजन से बिका था, पर वास्तविकता में सेलर कहाँ का था, तो सेलर था बिहार का, और प्रोडक्ट आया कहाँ पर है, तो प्रोडक्ट आया एमपी में है। तो अब क्या होता था, पहले जब वेट होता था तो वेट में यहाँ की टेक्स सरकार, जो बिहार सरकार थी, बिहार सरकार को टैक्स मिलता। किसको टैक्स मिलता, बिहार सरकार को टैक्स मिलता। पर अब क्या होगा, अब टैक्स किसको मिलेगा, इस पर जो सेल हुई है उस पर टैक्स किसको मिलेगा, तो उस पर टैक्स जो मिलेगा वो एमपी सरकार को मिलेगा। किसको मिलेगा, एमपी को। इसलिए क्यों, क्योंकि यहाँ पर गुड्स कहाँ पर कंज्यूम हो रहा है, तो एमपी में हो रहा है, इसलिए इसे गत व्यय पर आधारित या कंजप्शन बेस्ड टैक्स कहा जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट है इसका। चलिए बात करते हैं अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट पर। चलिए तो क्या आएगा, जीएसटी अप्रत्यक्ष कर है, जो कि मैं बता रहा हूं ऊपर आपने पढ़ा ही होगा, और गत व्यय पर आधारित है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको ये नोट करना ही चाहिए, आपको सारे ही पॉइंट नोट करना चाहिए क्योंकि केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट ही मैं लेकर के आया हूँ। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, ये भी एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये, नोट कर लीजिएगा। क्या है कि जीएसटी लागू करने का सुझाव विजय केलकर समिति ने दिया था। कौन सी समिति ने दिया था पूछा जा सकता है, तो विजय केलकर समिति ने दिया था। और मुख्यालय कहाँ पर है, जीएसटी का मुख्यालय है वो है दिल्ली में। एक और आईएमपी पॉइंट है, और इसके ब्रांड एम्बेसडर जब थे वो कौन थे, अमिताभ बच्चन थे। तो ये क्वेश्चन पूछना थोड़ा मुमकिन नहीं है, पर फिर भी ध्यान रख लीजिएगा, कभी आए और उसमें ये ऑप्शन दिया रहे तो आप लगा सकते हैं। और ये तो आप ध्यान ही रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है जीएसटी जो है उसका मुख्यालय कहाँ है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स का मुख्यालय कहाँ पर है, तो वो दिल्ली में है। और ये क्या है, कौन सी समिति ने सुझाया था, तो विजय केलकर समिति ने सुझाया।